हेलो फ्रेंड्स, वायरल वीक में आप सभी का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, चलिए डिस्कस करते हैं आज हम लोग Nifty Banknifty के एनालिसिस को लेकर और हमारी आज की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए उसके ऊपर चलिए एक डिटेल में एनालिसिस करते हैं एंड देखते हैं कि कैसे हम लोग आज ट्रेड करके पैसा बना सकते हैं आज के मार्केट में। तो वीडियो को बड़े ध्यान से देखिएगा, बहुत हेल्पफुल होगा। और वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगता है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा एंड उसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप चैनल पर नए हैं तो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात, हम लोग आज Nifty से स्टार्ट कर रहे हैं। मैं Banknifty से स्टार्ट नहीं कर रहा हूँ आज, क्योंकि Nifty में मुझे कुछ पैटर्न देखने को मिल रहा है जो कि थोड़ा सा डाइसी पैटर्न है, जो कि मार्केट को कम्प्लीटली टर्न राउंड कर सकता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पे भी है Nifty अभी। आप अगर देखेंगे तो Nifty का ऑल टाइम हाई कितना है, अठारह छः सौ दस, ठीक है। प्रीवियस डे में मैंने एक ट्रेड दिया था जीरो हीरो, काफ़ी अच्छा उसने परफॉर्म किया। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो Nifty, मैंने बोला था कि Nifty all time high touch कर सकता है, बट सत्तर अस्सी पॉइंट से वो ऑल टाइम हाई टच करने में आ, फेल रहा। तो अभी आपको करना क्या है, अभी आप अगर देखेंगे तो Nifty में एक बहुत ही ज़बरदस्त पैटर्न बना हुआ है जिसको हम हैंगिंग मैन भी बोल सकते हैं, बट इसका एग्जीक्यूशन कब होगा, जब इसके लो के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तो ही। तो एक सिंपल सा रूल आपको आज यूज़ करना है। आपको दो लेवल्स में दे रहा हूँ, उस लेवल्स को आपको याद रखना है, ठीक है। वो लेवल्स क्या है, अपर साइड में आपको अठारह पाँच सौ चौंतीस बिल्कुल ध्यान रखना है और लोअर लेवल है अठारह चार सौ पैंतालीस। अगर गलती से भी आज Banknifty जो है, गलती से भी अगर Nifty 18,445 के नीचे ट्रेड करता है, एक घंटे का एक कैंडल क्लोज हो जाता है अठारह चार सौ पैंतालीस के नीचे आवरली कैंडल, आप पोजिशनली शॉर्ट कर सकते हैं, पोजिशनली शॉर्ट कर सकते हैं। बहुत दिनों के बाद मैं पोजिशनली बोल रहा हूँ आपको, क्योंकि पोजिशनली शॉर्ट करने के बाद आपको बहुत अच्छा टारगेट मिल सकता है। इनफैक्ट अगर मैं बताऊं तो मेरा जो टारगेट होगा, अगर यहाँ से मार्केट कंटिन्यू नीचे आता है तो वो है 18,100, यानी कि वन शॉट में तीन साढ़े तीन सौ पॉइंट का टारगेट आपको Nifty में मिल सकता है। और तीन साढ़े तीन सौ पॉइंट Nifty में मिलना मतलब बहुत बड़ी बात होती है। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ, आज जो लेवल में दे, दे रहा हूँ आपको अठारह चार सौ पैंतालीस एंड अपर साइड में अठारह पाँच सौ चौंतीस, ये दो लेवल को बहुत ध्यान से मॉनिटर कीजिएगा। अगर अठारह पाँच सौ चौंतीस के ऊपर निकलता है तो आ, जो टेक्निकली हमारा टारगेट हो जाएगा वो हो जाएगा 18,800, क्योंकि ऑल टाइम है अठारह छः सौ दस के पास। ऑल टाइम हाई को जब वो ब्रेक करेगा तो इजीली सौ दो सौ पॉइंट का मोमेंटम हो सकता है एक से दो दिन तीन दिन के अंदर, ठीक है। तो वो एक अपर साइड का टारगेट है। लोअर साइड में सिंपल सा फंडा है, अगर अठारह चार सौ पैंतालीस के नीचे निकलता है आप अठारह पाँच सौ चौंतीस के एसएल से या अठारह पाँच सौ पचास के एसएल से ट्रेड बनाएंगे, पोजिशनल ट्रेड आपका होगा शॉर्ट साइड और आपका टारगेट होगा 18,100, ठीक है। अब चलते हैं एक बार पंद्रह मिनट के चार्ट पे देख लेते हैं क्या है, क्योंकि आज थोड़ा नेट स्लो चल रहा है हमारे यहाँ, तो मे भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। फिफ्टीन मिनट के चार्ट पे अगर देखा जाए तो एग्जैक्टली आप देख सकते हैं रजिस्टेंस यहीं कहीं पे है, जो कि है आपका अठारह पाँच सौ बत्तीस चौंतीस, ठीक है। ये लेवल आपका रेजिस्टेंस है फिफ्टीन मिनट के चार्ट के ऊपर भी, इसके ऊपर निकलेगा तो हम लोग बाई करेंगे, और अगर गलती से भी अठारह हज़ार चार सौ पैंतालीस के नीचे निकलता है तो हम लोग सेल करेंगे। फर्स्ट टारगेट हमारा अठारह चार सौ ग्यारह रहेगा, जो छोटा सा टारगेट है इंट्राडे के लिए हम बोल रहा हूँ, और अठारह तीन सौ पचास हमारा सेकंड टारगेट होना चाहिए इंट्राडे में, ठीक है। ये इंट्राडे वालों के लिए, अगर इंट्राडे वाले आप बुक करना चाहे तो अठारह चार सौ और अठारह तीन सौ पचास के पास अपना ट्रेड प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो पोजिशनल लेके जाएंगे वो अठारह पाँच सौ चौंतीस के एसएल से अठारह एक सौ के टारगेट के लिए होल्ड कर सकते हैं, बट लेवल ध्यान में रखना है। तो ये चलिए Nifty का हो गया। Banknifty में हम लोग डिस्कस करते हैं। Bank Nifty continue all time high लगा रहा है, इनफैक्ट Nifty से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी लग रहा है Banknifty। तो लेकिन, लेकिन क्या है कि ये ऑल टाइम हाई क्रॉस करके काफ़ी अच्छे लेवल पे स्टैंड भी कर रहा है, और लास्ट डे आप देखेंगे तो ज़बरदस्त सेलिंग भी आई हुई है। तो Banknifty में आपको मैं लेवल्स दे रहा हूँ, ये लेवल से ये वाला, ये जो पॉइंट है forty two thousand eight ninety या फिर आप forty two thousand nine hundred मान सकते हैं। अगर इसके नीचे ट्रेड कराता है आप Banknifty को भी शॉर्ट कर सकते हैं। आपका टारगेट यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा हो जाना चाहिए, जो कि अराउंड forty two thousand nine hundred के पास अगर आप शॉर्ट करेंगे तो एटलीस्ट 900 पॉइंट का टारगेट आपको नीचे के साइड 42,000 तक Banknifty आ सकता है। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो डाउनफॉल आएगा ये एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी, ठीक है, क्योंकि जितने लोग भी छूटे होंगे, मिस कर चुके होंगे ब्रेकआउट को, वो यहाँ पे बाई करने की कोशिश करेंगे। और ये बाइंग लेवल कहाँ कहाँ पे आपको मिल सकता है, पहला आपको 42,000 के पास बाइंग लेवल मिल सकता है, दूसरा इंपॉर्टेंट है forty one thousand and forty one thousand five hundred। ये तीनों लेवल्स जो हैं, जितनी ज़्यादा गिरावट होगी इन तीनों लेवल्स तक, उतना आपको एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलेगा, और वो बाइंग अपॉर्चुनिटी बहुत ज़बरदस्त होगा। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि मार्केट नेगेटिव बिल्कुल भी नहीं है, ये एक नॉर्मल रिट्रेसमेंट होगा और रिट्रेसमेंट आपका 41,000 तक भी जा सकता है। तो उस हिसाब से अपने आप को प्लान कीजिए, क्योंकि हम लोग ट्रेड मिस नहीं कर सकते, हम लोग को बोथ साइड ट्रेड करना है और बाइंग सेलिंग से हम लोग कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मार्केट ऊपर जाएगा तो भी हमें पैसा कमाना है, नीचे आएगा तो भी हमें पैसा कमाना है। तो इसलिए सिंपल सा रूल अपना ध्यान में रखिएगा कि लेवल्स को ध्यान में रखिएगा, लेवल्स के हिसाब से ही हमें ट्रेड करना है। तो चलिए Banknifty का भी लेवल्स आपको क्लियर हो गया होगा। 42,900 बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, इसके नीचे अगर जाता है डेफिनेटली हम लोग सेल करेंगे for the target of 42,000, ठीक है। उसके बाद 42,000 के बाद हम लोग प्राइस एक्शन देखेंगे किस तरह का बन रहा है। अगर वहाँ पे कोई सेलिंग सिग्नल मिलेगा तो फिर हम अपने ट्रेड को कंटिन्यू भी कर सकते हैं। बाइंग हमारा कब होगा? बाइंग हमारा इस कैंडल के ऊपर ही होगा, जो कि है 43,340, यानी 43,340 के ऊपर ही हम लोग बाइंग करेंगे, उसके पहले हम लोग बाइंग नहीं करेंगे आज के दिन। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। उसके साथ ही टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक शेयर किया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां पे फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं।